नमस्कार दोस्तों, welcome to welcome to my channel DK institute. तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। आज हम देखेंगे PM SVANIDHI Scheme के बारे में। इन वीडियो के माध्यम से मैं आपको वो गवर्नमेंट स्कीम करा रहा हूँ जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और ख़ासकर UPSC EPFO का नाइन्थ मई ट्वेंटी ट्वेंटी वन को, तो उसके लिए भी ये स्कीम बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है दोस्तों, तो देखते हैं आखिर PM SVANIDHI Scheme में क्या मेन बातें हैं जो हमें पढ़नी है। तो PM SVANIDHI Scheme जो है इसका फुल फॉर्म देख लेते हैं पहले। It is a prime minister street vendors Atmanirbhar Nidhi. ठीक है, आत्मनिर्भर अभियान के बारे में जो ये स्कीम लॉन्च की गई थी, जो पैकेज था इसके बारे में ये वीडियो अपलोड कर दी गई है। उम्मीद करता हूँ कि आपने देख ली होगी। तो जो हमारे प्राइम मिनिस्टर का लक्ष्य था कि जो है हमारा देश आत्मनिर्भर भारत बने, तो उसी के तहत ये एक स्कीम लॉन्च की गई थी पीएम स्वनिधि। ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है दोस्तों। दो टाइप की स्कीम होती है, एक तो सेंट्रल सेक्टर होती है और एक होती है स्पॉन्सर, सेंट्रल स्पॉन्सर। डिफरेंस क्या है, जो सेंट्रल सेक्टर स्कीम होती है ना, उसमें सारा का सारा जो इन्वेस्टमेंट है, जो भी सब्सिडी दी जाएगी, जो भी बेनिफिट्स हैं, वो सेंट्रल गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है सोली। हंड्रेड परसेंट जो है सेंट्रल गवर्नमेंट ही उसमें इन्वेस्ट करेगी या सब्सिडी को बांटेगी। लेकिन अगर स्पॉन्सर्ड कर दिया, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम अगर हमने हम बोल रहे हैं, तो उसमें सेंटर प्लस स्टेट दोनों का रोल आ जाता है। वहाँ पर जो है दोनों मिलकर काम करते हैं उस स्कीम को इम्प्लीमेंट करने के लिए, और कंट्रीब्यूशन भी जो है दोनों ही गवर्नमेंट का रहता है। बात समझ में आ रही है? जो डिफरेंस है सेंट्रल सेक्टर, फॉर एग्जांपल मैं आपको बता दूं कि मनरेगा स्कीम है। मनरेगा स्कीम में जो है खाली सेंट्रल गवर्नमेंट का रोल नहीं है, उसमें जो है central government plus state government मिलके जो फंड आता है उसको जो है लोगों तक पहुंचाती है। बात समझ में आई? तो दो, दो टाइप की स्कीम होती हैं जो मैंने बताया आपको। तो ये जो है it is a central sector scheme, इसमें जो स्टेट है उसका कोई रोल नहीं है, सेंट्रल गवर्नमेंट ही इस स्कीम को इम्प्लीमेंट करेगी। तो जून 2020 में ये स्कीम लॉन्च हुई थी। ये स्कीम है किस चीज़ के लिए? It aims to provide the micro credit facility. इसका मतलब क्या है कि अगर किसी फैसिलिटीज़ टू स्ट्रीट वेंडर, इसका मतलब है कि जो स्ट्रीट वेंडर्स होते हैं भाई, जो गली मोहल्ले में जो है ठेली लगाते हैं, सब्जी बेचते हैं या चाट पकौड़े बेचते हैं या और भी काम करते हैं, जो गली मोहल्ले में घूमते हैं, तो उनको भाई जैसा हम जानते हैं कि जब कोविड नाइन्टीन में सभी चीज़ बंद थी, लॉकडाउन जब वो लगा था, तो जो है खासकर जो है जो ये लोग थे, जो डेली वेजेस थे, जो उस टाइप से अर्निंग कर रहे थे, उनको बहुत इफेक्ट हुआ था। ठीक है, वो अपना काम नहीं कर पा रहे थे। तो अगर उन लोगों को पैसे की नीड है तो they can take a money from bank, that is called a micro credit facility. मतलब ये कुछ अमाउंट, फॉर एग्जांपल दस हज़ार बीस हज़ार, वो चाहते हैं दोबारा काम करना, उनके पास पैसे नहीं हैं, तो ये इतना छोटा अमाउंट जो है वो बैंक से ले सकते हैं इस स्कीम के अंडर और अपना काम दोबारा स्टार्ट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, माइक्रो, माइक्रो मतलब स्मॉल और क्रेडिट फैसिलिटी मतलब कि उधार लेना। तो उधार कौन देगा भाई, बैंक ही देगा ना, या कोई फाइनेंशियल INSTITUTE है जो भी इस स्कीम के अंडर में बनाया गया होगा। मेनली बैंक ही इंडिया के अंदर जो मेनली वर्क करते हैं इस चीज़ के लिए। तो माइक्रो मतलब स्मॉल, तो माइक्रो क्रेडिट फैसिलिटीज़ का मतलब है कि स्मॉल अमाउंट जो है जो वेंडर्स हैं वो ले सकते हैं बैंक से और अपना काम दोबारा स्टार्ट कर सकते हैं। कोई गारंटर नहीं चाहिए इसमें। Ministry of housing and urban affairs ये स्कीम को इम्प्लीमेंट करेगा। और जो डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड हैं, अगर आपको चाहिए फैसिलिटी तो उसके लिए डॉक्यूमेंट जो रिक्वायर्ड है वो कौन कौन से हैं। फर्स्ट इज़ आधार कार्ड और दूसरा आपका वोटर आइडेंटिटी कार्ड। ये दो अगर आपके पास हैं तो you can go to the bank and enrolled in this scheme and you can take a some money for your business. ठीक है, तो ये इस स्कीम के बारे में था। ये स्कीम का जो टेन्योर है वो जून 2020 से मार्च 2022 तक है। तो ये कुछ मेन पॉइंट्स होते हैं जो हमें याद रखने होते हैं। ये डेट्स में ही या डेटा में ही उलझा उलझाया जाता है जिससे कि बच्चा ज़्यादा गलत करे। तो जो मेन मेन डेट्स हैं ना या मेन मेन जो फैक्ट्स हैं वो हमें याद होने चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ कि जो है इस स्कीम के बारे में जो हमें जानना था वो आपको समझ में आया होगा। जो मेन पॉइंट्स हैं वो आपको मालूम चले होंगे। अगर अच्छी लगी video please like this video, share this video, subscribe my channel. Thank you, have very nice day.